तो गाइस हालांकि मैं आपके सामने देखिए raider खड़ी है। सबसे पहले हम लोग इसकी बात करते हैं, मतलब इसकी बहुत सारी खूबियां हैं, बहुत अच्छाइयाँ हैं, मैं बताते बताते आपको परेशान हो जाऊँ, मतलब सबको एक वीडियो में नहीं बता पाऊंगा, लेकिन जितना हो सकेगा उतनी ज़्यादा डिटेल मैं आपको दूंगा। तो गाइस सबसे पहले शुरू करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो फ्रंट प्रोफाइल में जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सबसे पहले आपको ये TVS का लोगो दिख जाता है। ये देखिए TVS का logo three D three D के साथ मिलता है, ठीक है। उसके ऊपर है, उसके नीचे फिर आती है नंबर प्लेट की स्पेस, फिर ये आता है raider का सिंबल, ठीक है। अब मैं इसको देखो एक मिनट, इसकी मैं चाबी ऑन करता हूँ तो ये चाबी ऑन करते ही, इग्निशन ऑन करते ही सबसे पहले तो ये दो L E D D R L ये आपको हमेशा जलते हुए मिलेंगे, ठीक है। मतलब ये आपको चाबी चाहे इंजन ऑन हो चाहे ना ऑन हो, फिर भी आपको ये दो डी आर एल हमेशा जलते हुए मिलेंगे, ठीक है। तो इसकी फ्रंट प्रोफाइल की बात करते हैं, वो काफ़ी एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी एक अच्छा लुक देते हैं इस बाइक को, ठीक है। तो गाइस धीरे धीरे हम लोग अब आते हैं, और हाँ फ्रंट प्रोफाइल में बात करते हैं इसके इंडिकेटर्स के बारे में। इसके हाइलोजन इंडिकेटर्स हैं, मैं आपको जला के भी दिखा देता हूँ। जैसे ये देखिए हाइलोजन इंडिकेटर्स हैं जो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, मतलब एक कह सकते हैं कि एक लुक, मतलब जो लुक है जिसका ऐसा उसके साथ ये जा रहे हैं। मतलब हाइलोजन इंडिकेटर एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस सीसी में आपको हाइलोजन इंडिकेटर मिल रहे हैं, दो L E D D R L मिल रहे हैं, और ये एक बेहतरीन कह सकते हैं ठीक ठाक एक स्पोर्ट्स लुक ये आपको दे रही है। अब बात करते हैं इसके अब बात करते हैं इसके फ्रंट साइड प्रोफाइल में। तो साइड प्रोफाइल में हम लोग आएंगे तो आपको एक स्पोर्ट लुक देगा, ठीक है। और इसका देखिए मैं दिखा देता हूँ, ये थ्री डी में लोगो है इसका, यहाँ पर ये थ्री डी में दिया है, जैसे अपाचे में होता है वैसे इसका थ्री डी में raider में भी यही दिया है। यहाँ पे ये इसका इंजन है, ठीक है। और ये लगाया है इंजन को प्रोटेक्ट करने के लिए। क्या है कि धूल मिट्टी जैसे पानी उनी होता है ना, तो वो इंजन में जा चला जाता है तो ख़राब हो सकता है, ख़राब होने के चांस। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, अब हर बाइक में आता है कि ये इंजन को मतलब बचाने के लिए इसका एक प्रोटेक्टर कह सकते हैं। यहाँ पे ये गियर है, ये पांच गियर के साथ गाड़ी आती है। यहाँ पे एक फुट रेस्ट है, ये पीछे बैठने वालों के लिए फुट रेस्ट है, और यहाँ पे ये स्टैंड है, ठीक है। अब और यहाँ पे क्या है ना, इसका देखिए चेन कवर क्या है ना, इसकी ओपन चेन है। यहाँ पे आपको ये ऑयलिंग ऑयलिंग करनी होगी तो उसके लिए भी आपको करना है, मतलब हफ्ते मतलब महीने में एक बार आपको ऑयलिंग साफ़ करना है चेन, ताकि चेन में कोई प्रॉब्लम ना, जंग ना लगे, टूटे ना। तो ये इसकी साइड प्रोफाइल हो गई। अब बात करते हैं इसके पीछे से। तो सबसे पहले पीछे बात करते हैं, ये यहाँ पे दो टेल लाइट मिल जाती है एल ई डी, ठीक है। ये आगे के दो डी आर एल और पीछे की जो दो टेल लाइट ये हमेशा चलती रहेंगी। ये चाबी ऑन करेंगे तो हमेशा मिलेगी आपको चलते हुए। उसके बाद हम लोग बात करते हैं ये इसकी, ये यहाँ पे मतलब क्या कहते हैं, पीछे से सीट कवर इसका ओपन होता है, ठीक है। जो आगे वाले चाबी से ही सीट ओपन होती है पीछे, यहाँ पे ये इसका ऑप्शन है। अब बात करते हैं, ये एल ई डी लैंप है, ये पीछे नंबर प्लेट है और हाइलोजन इंडिकेटर मैंने आपको दिखाई दिए हैं। अब साइड में आते हैं तो साइड में ये आपको मिलता है ये लैंप, साइड लैंप है इंडिकेटर वाला, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके अब और हाँ गाइस, यहाँ पे आपको ये चार्जिंग का भी सॉकेट मिल जाता है। एक मिनट, चार्जिंग का यार ये ओपन कैसे हुआ यार, ओपन करना है इसको। ये चार्जिंग का भी ये देखिए दिखा देता हूँ। अब तो हर गाड़ी में चार्जिंग का वैसे आने लगा है। हाँ तो ये चार्जिंग का है आपका सॉकेट, ठीक है। यहाँ पे गाड़ी मतलब आपका इंजन रहे ऑन रहेगा तो आपकी ये गाड़ी जो है मतलब फ़ोन जो है आपका चार्ज होता रहेगा। अब बात कर लेते हैं कुछ इसके बारे में कि इसकी सीट हाइट कितनी है, इसके सस्पेंशन के बारे में बात कर ले तो आपको जैसे मैंने कि बताई दिया कि L E D D R L के साथ आती है और प्लस हाइड्रो ये हाइलोजन इंडिकेटर है। इसके बाद टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ये आपको दिख रहे होंगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ये आपको मिल रहे हैं। देखिए यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी मिल रहे हैं। और फिर बात करते हैं इसके व्हील व्हील बेस के बारे में। तो इसका जो टायर है वो तेरह सौ छब्बीस एम एम का व्हील बेस है ये टायर में। और ग्राउंड क्लियरेंस जो है इसकी, ये जो ज़मीन से आप देख रहे हैं, जो ज़मीन से मतलब जो इंजन की दूरी है, ग्राउंड क्लियरेंस इसका एक सौ अस्सी एम एम का है, जो काफ़ी अच्छा है। मतलब काफ़ी ऊंचाई कह सकते हैं कि एक अच्छा मतलब मतलब कम से कम मिनिमम जितना ऊंचा होने चाहिए, जैसे बाइक चलाने में गड्ढे वड्ढे आ जाते हैं, खाँचे आ जाते हैं, तो उसके लिए काफ़ी सही है, ग्राउंड क्लियरेंस भी है। अब बात करते हैं हम लोग इसकी सीट हाइट की। तो सीट हाइट इसकी सात सौ अस्सी एम एम की है, सेवन एट्टी एम एम की है, जो काफ़ी ऊंची नहीं है। मतलब ये है कि हर कोई नाटा इंसान भी उसको चला सकता है। पाँच फुट तीन इंच, पाँच फुट पाँच इंच तक के जो जिनकी हाइट है वो आराम से, मतलब पाँच फुट तीन इंच कह सकते हैं कि जिनकी हाइट है वो आराम से वो भी चला सकते हैं, पाँच फुट चार इंच, ठीक है, एवरेज हाइट के। और इसका जो वेट है, tvs raider का जो वेट है वो हल्का है, एक सौ तेईस के जी की ये बाइक है और ज़्यादा भारी भी नहीं है, सब लोग ईज़िली इसको संभाल भी सकते हैं। अब हम लोग थोड़ा बात करते हैं इसके इको। अच्छा हाँ, इसमें दो मोड है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें दो मोड हैं जो इसको, इसमें दो मोड है, देखिए बताता हूँ। ये पावर वाला हो गया और ये इको वाला हो गया, ठीक है। तो इसका क्या डिफरेंस है कि अगर जब हम लोग इको पे चलाएंगे तो आपका माइलेज बढ़ जाता है, ठीक है। ये आपका मान लीजिए पचास से साठ, साठ पचपन से साठ अगर इको पे चला रहे हैं तो आपको माइलेज देगी, और अगर पावर पे
स्पीड बढ़ानी है, स्पीड अस्सी के ऊपर, पावर स्पीड
और ये इको पावर में ये मोड है, जब आप इको पे चला रहे होंगे तो साठ से मतलब स्पीड स्पीड साठ सत्तर चलाएंगे तो माइलेज तब भी ये इको पे देगी आपको साठ का एवरेज, पचपन से साठ आराम से देगी,
सत्तर सत्तर अस्सी भगाना हो तो पावर,
ठीक है। और हाँ अच्छा गाइस, एक बार और बता देना चाहता हूँ फिर से कि अगर आपको सत्तर के नीचे चलना है तो इको पे सत्तर की, तो गाइस अगर आपको सत्तर के नीचे चलना है तो इको पे चलना है,
तो इको पे इको सत्तर के ऊपर तो
ठीक है। तो मैं अब बताता हूँ, तुम बोलना होता है। तो गाइस इसमें दो मोड हैं, एक है ये इको वाला मोड, एक है पावर मोड। तो इको मोड और पावर मोड मोड में क्या डिफरेंस है देखिए, जब आपकी स्पीड सत्तर मतलब जब सिटी के अंदर चल रहे हैं साठ पचास साठ चलनी है तो इको पे जाएंगे, और
इको हाँ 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 हाँ
तो गाइज मैं आपको इसके मोड के बारे में बता देता हूँ। एक है इको मोड और एक है पावर मोड। तो इको मोड और पावर मोड में क्या डिफरेंस है, देखिए जब आप ये साठ सत्तर चल रहे हैं, सिटी के अंदर चल रहे हैं, तो आप इको पे चलिए, तब आपका माइलेज निकाल के देगी कम से कम साठ का, पचपन साठ का निकाल के दे रही है। और जब हाईवे पे आप जा रहे हैं तो आप इसको स्विच कर सकते हैं पावर पे, तो पावर पे आपका माइलेज माइलेज कम हो जाएगा, बट सत्तर के ऊपर जब जाएंगे तो एक पावरफुल एक पावर मोड आएगा इसका, तो चलाने में नया एक्सपीरियंस देगी। और तो ये इसके साथ ये दो मोड हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये सेल्फ स्टार्ट है, यहाँ पे इंडिकेटर का हो गया, यहाँ पे लो बीम हाई बीम हो गया, ये पास का हो गया, ये हॉर्न है, ठीक है। तो आपको मैंने ये बात कर, अब मैं हम लोग बात कर लेते हैं इसकी टी एफ टी मोड की। तो टी एफ टी मोड में आपको देखिए मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे ट्रिप है, ठीक है। देखिए बताइए मैं बताता हूँ, ये ट्रिप है यहाँ पे, ठीक है। उसमें एक ये खासियत है, जैसे बताता हूँ, जैसे ये ट्रिप आगे ट्रिप भी रेंज, तो ये तिरेपन किलोमीटर लिखा है, मतलब अभी तक के ये तिरपन किलोमीटर और जाएगी, मतलब इसमें इतना भी फ्यूल से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तिरपन किलोमीटर अभी और गाड़ी चलेगी, इतना फ्यूल इसके अंदर है, तो ये भी इसमें बता देता है। अब ये आ गया एवरेज, एवरेज मान के चलिए ये अभी नहीं है तो ये इकतालीस का, मतलब एक मोटा मोटा बता रहा हूँ कि इकतालीस किलोमीटर का जिस हिसाब से भी मैंने गाड़ी चलाई उतना एवरेज ये निकाल के दे रही है, ठीक। और यहाँ पे ये देखिए एक TVS का लोगो है, ये आपका आर पी एम हो गया, ये आपका न्यूटन हो गया, ये आपका डेट हो गया, ये आपका स्पीडोमीटर हो गया, ये हो गया ओडीमीटर, ठीक। और ये आपका फ्यूल का हो गया। और और जब गाड़ी देखिए ये आपका स्टैंड का हो गया कि जब गाड़ी स्टैंड पे रहेगी तो ये देखिए स्टार्ट नहीं हो रही है, ये देखिए, सॉरी सॉरी बताता हूँ बता रहा हूँ, ठीक है। ये ये आपका स्टैंड का हो गया, ठीक है। ये आपका न्यूटन हो गया, ये आपका आर पी एम मीटर हो गया। और यहाँ पे हेलमेट का देखिए रिमाइंडर है कि हेलमेट लगा के आप चलाइए। और मैंने आपको मोड सारे बता दिए हैं। अब हम लोग बात करते हैं इसके डायमेंशन की। तो इसका डायमेंशन की जो मतलब लेंथ है वो आप कह सकते हैं दो दो हज़ार सत्तर एम एम की लेंथ है इसकी। विड्थ है सात सौ पचासी एम एम, इसका वेट वेट है एक सौ तेईस के जी का। हाइट है इसकी एक हज़ार अट्ठाईस एम एम, हाइट जो है गाड़ी की वो है एक हज़ार अट्ठाईस एम एम की। और जो इसका व्हील बेस है वो है तेरह सौ बीस एम एम का। और ये गाड़ी आती है TVS raider चार कलर में, मतलब जो क्या है ना, ये इसका जो अपग्रेड मॉडल आया है जिसमें वो ब्लूटूथ से कनेक्टिविटी है, वो वाला ये मॉडल नहीं है, ये थोड़ा पुराना मॉडल है। लेकिन अब जो आ रहा है उसमें सिर्फ दो कलर आते हैं, एक येलो आता है और एक ब्लैक उसमें आता है, ये दोनों कलर है। और उसमें क्या है ना कि आप मतलब क्या ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा तो फिर आप वॉइस कमांड वो ले लेता है, तो सारी चीज़ें आपको बोल के उससे पता चल जाती है। और हाँ गाइस, इसमें एक ये डिस्क ब्रेक भी दिया है सेफ्टी के लिए, पीछे डिस्क नहीं है, सिर्फ आगे फ्रंट पे एक ये डिस्क दिया गया है।
हाँ तो गाइस यहाँ पे इसको डिस्क दिया है, तो ये डिस्क मतलब सिंगल डिस्क है ब्रेक, मतलब सेफ्टी के कंफर्ट में है, विदाउट ए बी एस है, सिंगल डिस्क के साथ है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी फ्यूल टैंक की। इसका फ्यूल टैंक आपको दस लीटर के आसपास मिल जाएगा, मतलब दस लीटर हाँ फ्यूल इसमें आ रहा है। अब हम लोग थोड़ा से और मतलब जो फ्यूल दस लीटर के पास आप लोग भरा सकते हैं, इसका माइलेज मैंने आपको बता दिया है। और ये इसकी इसकी क्लच ब्रेक है ना, ये आपको देखो अपाचे जैसे मिल जाते हैं कि वाइट कलर के हैं, जो एक जो एक डिफरेंट लुक प्रोवाइड करते हैं। मतलब ये वाइट कलर सब ब्लैक देते हैं बट इसमें वाइट कलर का है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी, एक बार आपको मैं आवाज़ सुना देता हूँ स्टार्ट करके। तो अच्छा सेल्फ में मतलब लीजिए ना, पता ही नहीं चलता है कि गाड़ी स्टार्ट, एक मिनट क्या हुआ स्टैंड पे इसलिए। तो एक बार हम मैं आपको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ। अच्छा अगर स्टैंड देखिए, अगर स्टैंड लगा होगा ना तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है, अगर स्टैंड लगा होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है ना। हाँ अब स्टैंड अगर मैं हटाता हूँ, अब भाई स्टार्ट करना ज़रा गाड़ी, देखो अब मैं दिखा देता हूँ, अभी भी नहीं हुई। अच्छा ये न्यूटन नहीं है क्या? न्यूटन नहीं है, न्यूटन करो, न्यूटन करो, बस एक मिनट बंद करो, एक मिनट फिर से बोल देता हूँ,
बंद कर।
कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस एक बार मैं इसकी आवाज़ भी आपको सुना देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से इग्निशन ऑन करता हूँ और ये देखिए ये गाड़ी स्टार्ट हो जाती है ना, पता ही नहीं चलता है कि स्टार्ट हो गई है। अब मैं इसकी एक बार आवाज़ भी आपको सुना देता हूँ। ये देखिए, ये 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 देखिए आर पी एम देखिएगा ये। तो गाइस ये काफ़ी अच्छी कह सकते हैं कि ओवरऑल एक सौ पच्चीस सी सी में आपको लुक भी मिला है, ठीक है, एवरेज भी मिला है और सब कुछ मतलब दिया है जितना tvs दे सकती है। मतलब tvs की अमूमन गाड़ी मतलब माइलेज के लिए जानी जाती है, जैसे जितनी भी गाड़ी हैं वो माइलेज के लिए काफ़ी बेहतर होती हैं। उसकी स्कूटियाँ, स्कूटी है जो जुपिटर, वो भी अच्छी दे रही है माइलेज मतलब। और ये raider भी एक बेहतरीन बाइक के साथ, मैंने सब आपको review दिया, सब डिटेल बताया है। और अगर ये आपको review अच्छा लगा हो तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा guys, please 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 comment कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं ऐसे अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। तो ठीक है guys, this is Alpha Male signing off. और कुछ अगर रह गया तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है guys, this is Alpha Male signing off, bye.